हेलो गाइज, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आइए आज मैं आपको इस वीडियो से सिखाने वाला हूं Office 365 हम अपने सिस्टम में कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और यूज कर सकते हैं। आपने अक्सर मेरी वीडियोस में देखे होंगे कई फंक्शन मैंने वहां पर यूज किए हैं जो कि आपके ऑफिस वर्जन में अवेलेबल नहीं है। अब क्यों नहीं है? क्योंकि हो सकता है आपके पास 2013 हो, 10 हो, 7 हो, ठीक है, ओल्ड वर्जन हो। तो ये जो आपको तरीका बताने जा रहा हूँ ये बिल्कुल आप फ्री है, ऐसा नहीं है कि आपको कुछ पैसे इसमें देने पड़ेंगे। आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच कीजिएगा जिससे कि आपको पता चल पाए कि ऑफिस का जो भी वर्जन है उसको कैसे आप अपग्रेड करा सकते हैं। ठीक है, तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं, ज्यादा टाइम नहीं लेते हैं। ठीक है, आपको ब्राउजर यूज करना है क्रोम ब्राउजर, हो सकता है आपके पास कुछ डिफरेंट भी हो। ठीक है, ओपन जैसे करते हैं वहां पर देखिए गूगल बाय डिफॉल्ट आ जाएगा। ठीक है, नहीं आता है तो आप गूगल टाइप कर सकते हैं। ठीक है, देखिए जैसे टाइप हो गया, आपने यहाँ पर सर्च बॉक्स में लिखना है, यहां पर आपने लिखना है माइक्रोसॉफ्ट डेवलपर। ठीक है, जैसे आपने लिखा इंटर प्रेस कीजिए। इंटर जैसे आप प्रेस करते हैं ये क्या आ गया, माइक्रोसॉफ्ट डेवलपर। ठीक है, इस पे आप क्लिक कीजिएगा, स्क्रॉल डाउन माइक्रोसॉफ्ट 365, इस पे आपने क्लिक करना है। ठीक है, फिर आपने स्क्रॉल डाउन करना है। ठीक है, ठीक है, स्क्रॉल डाउन कीजिए। जैसे आप स्क्रॉल डाउन करोगे लास्ट में आप आओगे, क्लिक करना, दोबारा इस पेज में भी आपने ज्वाइन नाउ पे क्लिक करना है। क्लिक करेक्ट, ये आपने कर दिया। ठीक है, इतना करने के बाद आपने साइन इन करना है। अगर आपके पास अकाउंट है तो वेल एंड गुड, नहीं तो आप बना सकते हैं। इस विंडो पे यहाँ पर आप यहाँ पर कंट्री सेलेक्ट कर सकते हैं। कंट्री आप जैसे कि मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ techgen.com। ठीक है, यहाँ पर आपने I accept पे टिक करना है, देन आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। ठीक है, custom solutions for my own, इस पे टिक करना है, नेक्स्ट, नेक्स्ट पे क्लिक करना है, माइक्रोसॉफ्ट टीम्स इस पे टिक करना है, देन सेव करना है। इतना काम हो गया, करेक्ट। जैसे प्रोसेसिंग होगा यहाँ पर एक विंडो आ जाएगी, यहाँ पर आपने आप देख सकते हैं इंस्टेंट सैंडबॉक्स और नीचे है कॉन्फ़िगरेबल सैंडबॉक्स, इस पे आपने टिक करना है, देन नेक्स्ट करना है। ठीक है, जैसे आप नेक्स्ट करोगे ये एक विंडो एक ओपन हो जाएगा। इस पेज में आपने इंडिया बाय डिफॉल्ट है, क्रिएट यूजर नेम, अपना मन चाहा यूजर नेम आप बना सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको डोमेन वही देना है जो आपने पहले वहां पर कंपनी का नाम दिया होगा। ठीक है, और नीचे ये चेक करके बताएगा कि ये अवेलेबल है कि नहीं अवेलेबल है। यहाँ पर आपने पासवर्ड देना है, देन रिपीट करना है। ठीक है, मेक श्योर कीजिएगा पासवर्ड बिल्कुल सेम एज इट इज होना चाहिए और इसको नोट कर लीजिएगा। ठीक है, इतना कर दिया आपने, देन कंटिन्यू पे क्लिक कर। ठीक है, यहाँ पर आपने अपना फोन नंबर देना है, मैं फोन नंबर टाइप करता हूँ, सेंड ओटीपी, करेक्ट, आपके फोन में ओटीपी आएगा, मैं टाइप करता हूँ, देन सेटअप पे आपने क्लिक करना है।
जैसे सेटअप पे क्लिक करते हैं, ये देखिए इन प्रोग्रेस आ गया, ठीक है। ये वाला पेज खुल के आ जाएगा, यहाँ पर बोलेगा ये जो अवेलेबल है 91 डेज के लिए अवेलेबल। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँ जो माइक्रोसॉफ्ट डेवलपर की जो पेज है, यहाँ पर आपको 90 डेज का पैक दिया जाता है, लेकिन अगर आप इसको रेगुलर यूज करते हैं तो ऑटोमेटिकली ये रिन्यू हो जाता है lifetime के लिए, ठीक है। तो आपको बस ये करना है, ठीक है, तीन महीने के लिए फ्री आपको दिया जा रहा है, लेकिन आप इसको रेगुलर यूज करते हैं तो आपको ऑटोमेटिक लॉन्ग लाइफ के लिए अवेलेबल। गो टू subscription पे क्लिक करते हैं, आपको यहाँ पर आपको same as it is password जो आपने नोट किया होगा वो आपने टाइप करना है। मैं टाइप करता हूँ, टाइप किया मैंने, साइन इन पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। साइन इन पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं, ये देखिए पेज आ गया, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं राइट हैंड साइड में इंस्टॉल ऑफिस, करेक्ट। आपने क्लिक करना है इंस्टॉल ऑफिस, इस पे आपने क्लिक करना है। ड्रॉप डाउन पे आप देखोगे Office 365 ऐप, ठीक है, इस पे आपने क्लिक करना है। ये डाउनलोडिंग का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ये डाउनलोडिंग हो जाएगा, ये देखिए मैं फोल्डर में जाता हूँ जहां डाउनलोड है, फोल्डर में जाता हूं, वहां पर आप देखोगे Microsoft Office का सेटअप आ गया, ठीक है। आपने करना कुछ नहीं, इस ऑफिस सेटअप पे क्लिक करना है। ये डाउनलोडिंग देखो, जैसे आप इस पे क्लिक करते हैं, ये देखिए डाउनलोडिंग होना शुरू हो गया, ठीक है। रेडी हो रहा है, धीरे धीरे डाउनलोड हो रहा है, ठीक है। हो सकता है ये जो डाउनलोड का प्रोसेस है इसमें समय लगे, ठीक है। तो मैं वीडियो को स्किप करता हूँ, लास्ट में आपको बताता हूँ, ठीक है। इतना करने के बाद क्लोज करना है, करेक्ट, क्लोज आपने कर दिया। अब आपको ये चेक करना है कि Office 365 अवेलेबल है कि नहीं है, ठीक है। उसके लिए एक काम कीजिए, वर्ड ओपन कर लीजिएगा, वर्ड नहीं है तो एक्सेल ओपन कर लीजिएगा। मैं वर्ड ओपन करता हूँ, ठीक है। ऐसा पेज आपको दिखाई देगा, ठीक है। स्टार्टिंग में ही जैसे आप ब्लैंक पे क्लिक करोगे तो आपको ऐसा पेज दिखाई देगा। इफ इनके नहीं दिखाई देता तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि आपको करना क्या है। यहाँ पर आईडी वही टाइप कीजिएगा जो आपने बनाई थी, ठीक है। आईडी आप टाइप करते हैं, पासवर्ड टाइप करते हैं, देन ओके क्लिक करते हैं, ठीक है। चलो ठीक है, ये प्रोसेसिंग हो रहा है, यानी कि लोडिंग हो रहा है। जैसे ही ये कंप्लीट आपको एक्टिवेट करके दे देगा सेटअप, ओके कर दीजिएगा। देखिए ऑफिस जो है वो रेडी हो रहा है आपके सिस्टम, करेक्ट। इतना आपने कर दिया, ठीक है, देन क्लोज कर दीजिएगा, ठीक है। अब आपको चेक करना है, अगर ये वाली विंडो आपके पास नहीं आती है तो एक काम कीजिएगा, उसके लिए एक काम कीजिए, सिंपल फाइल में जाइए। फाइल में जाने के बाद सबसे डाउन में देखोगे अकाउंट आएगा, अकाउंट पे आप क्लिक कीजिएगा। यहाँ सबसे आप राइट हैंड साइड में देख सकते हैं टॉप में subscription प्रोडक्ट 365 अवेलेबल है, correct. If in case available नहीं होता है तो मैनेज अकाउंट पे जाके आप कर सकते हैं। मैनेज अकाउंट पे क्लिक करते हैं, वहां पर लॉगिन कर दीजिएगा उसी आईडी से जो आपने बनाई थी और पासवर्ड के साथ, तो ऑटोमेटिक ये एक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। अगर आपने वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, इससे हमें काफी मोटिवेशन मिलता है। और ये वीडियो जो हो सके वो ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी सीखने का मौका मिले। मिलते हैं जल्द नेक्स्ट वीडियो में।